Hello friends, welcome back to your own channel RJ Madhura. बहुत बहुत स्वागत है दिल से आपका आपके खुद के चैनल पे। इस वक्त अगर आप जानना चाहते हैं किसी भी वजह से, चाहे आप कांटेक्ट में हैं, no contact में, जो भी सिचुएशन में है, लेकिन कहीं ना कहीं आपको ये लगता है कि रिलेशनशिप में जो एक स्पीड होनी चाहिए, आपके पर्सन को आपकी और इस रिलेशनशिप की अगर कोई फिक्र होनी चाहिए और वो नहीं हो रही, उनको क्यों नहीं हो रही, अगर आपको ये लगता है तो ये रीडिंग बिल्कुल आपके लिए कि आपके पर्सन इस रिलेशनशिप के बारे में, आपके बारे में कोई चिंता या फिक्र करते हैं या उन्होंने सब कुछ वक्त पर छोड़ दिया है, जो होगी वो देखी जाएगी, और आप फिक्रमंद है कि ना जाने इसका क्या होगा, इस रिलेशनशिप का AnjaamTarot Kya Hoga. तो ये रीडिंग बिल्कुल आपके लिए है, collective reading रहेगी फ्रेंड्स। तो अगर आपके दिल में ये सवाल है कि आपके पर्सन ज़रा भी फिक्रमंद है, उन्हें कोई भी चिंता है इस रिलेशनशिप को लेकर, अगर ये जानना है तो ये collective reading में आप ज़रूर पार्टिसिपेट कीजिए। कार्ड्स को मैंने कर लिया है अच्छे से शफल। आपके पर्सन इस रिलेशनशिप को लेकर ज़रा भी फिक्रमंद है या नहीं। अब फ्रेंड्स कार्ड्स निकल गए हैं, आप देख पा रहे हैं सारे कार्ड्स, तो मुझे बताने की ज़रूरत तो नहीं है, इतने सारे कार्ड्स हैं तो मैं क्या आपको एक एक करके नहीं बताऊंगी, लेकिन आप देख रहे हैं, गौर से सुनिए। अगर आप ज़ोडिएक की बात करें तो पेंटिकल्स हैं, पेंटिकल्स, वॉन्ड्स हैं, वॉन्ड्स, Air Sign है, Water Sign का भी एलिमेंट दिख रहा है, तो सारी Zodiac Signs इसमें आ रही हैं। अब ध्यान देते हैं आपके पर्सन की जो इंटेंशंस है, आपको लेकर कोई चिंता है या नहीं। तो ये जो कार्ड है एट ऑफ पेंटिकल्स, डेफिनेटली आपके पर्सन कुछ वर्क तो कर ही रहे हैं, अपनी तरफ से इस रिलेशनशिप के लिए मेहनत कर रहे हैं, लेकिन आपको ऐसा क्यों लगा कि उनको कोई फिक्र है या नहीं? इसलिए कि आपके पर्सन आपको हमेशा जब भी आप इसके बारे में डिस्कस करते हैं तो कंफ्यूज से लगते हैं, वो सिलेक्शन नहीं कर पाते। आप देख सकते हैं two of swords, seven of pentacles, हर एक रिसोर्स होते हुए भी आपके पर्सन में आपको वो क्विकनेस, एक्टिवनेस नहीं दिखती रिलेशनशिप को लेकर जो होनी चाहिए। एक एक्शन जो दिखना चाहिए वो आपको नहीं दिखता। लेकिन ये आपकी महज गलत फहमी है, क्योंकि आपके पर्सन कुछ ना कुछ तो कर ही रहे हैं इस रिलेशनशिप को लेकर।
वो चाहते हैं कि वो हर तरह से विक्टोरियस हो, इस रिलेशनशिप में ऐसी कोई कमी ना रहे जिससे आपको आगे चलकर कोई कंप्लेन रहे इस रिलेशनशिप से, अपने पर्सन से। ये चीज़ तो वो फील कर ही रहे हैं और उस पर वर्क भी कर रहे हैं। अब ये अपनी फैमिली को मनाना है या अपने करियर को सेट करना है या कोई ऐसी जिम्मेदारी को पूरा करना है जिससे रिलेटेड है आपका और उनका रिलेशन। लवर्स कार्ड है तो डेफिनेटली वो आपसे बहुत प्यार करते हैं, लेकिन यस वो थोड़े टाइड अप ज़रूर हैं। कुछ ऐसी सिचुएशंस हैं उनकी फैमिली की जिसकी वजह से वो टाइड अप है। अगर फैमिली की नहीं तो अपनी उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ की कोई ऐसी सिचुएशन है जो वो चाह के भी आपसे डिस्कस नहीं कर पा रहे, वो आपसे कह नहीं पा रहे। वो कह नहीं पा रहे उसकी वजह है कोई मजबूरी कि वो चाहते हैं कि पहले वो सब चीज़ों को तैयार कर ले, रिलेशनशिप को अच्छा चलाने के लिए जो भी एक रेसिपी होती है, जो भी इंग्रेडिएंट्स होते हैं वो सारे होने चाहिए कि जब वो आपके सामने आए वो खुलकर आपको बता सके कि रिलेशनशिप को लेकर जो कुछ भी करना चाहिए था, I have done it all, मैं पूरी तरह से प्रिपेयर्ड हूँ, आपके दिल में कोई शिकायत या कंप्लेन ना रहे, वो उसके लिए तैयारी कर रहे हैं, जिसकी वजह से आपको लगता है कि ये रिलेशनशिप को लेकर कंफ्यूज्ड है, रिलेशनशिप को लेकर खुश नहीं है, इतना कुछ होने पर भी ये क्यों आपसे डिस्कस नहीं कर रहे, क्यों टाइड अप से आपको लगते हैं। लेकिन ये आपको लग रहा है, वो टाइड अप नहीं है, वो मजबूर है। दोनों बातों में फ़र्क होता है। हाँ, टाइड अप को आप मजबूरी का नाम दे सकते हैं, लेकिन कंफ्यूज वो बिल्कुल नहीं है। अगर आपको लगता है वो कंफ्यूज्ड है तो वो बिल्कुल कंफ्यूज नहीं है, वो फिक्रमंद है, तभी वो इस रिलेशनशिप पे काम कर रहे हैं। जो कुछ भी उनसे बन पड़ता है वो करने की कोशिश कर रहे हैं। क्वीन ऑफ पेंटिकल्स और किंग ऑफ पेंटिकल्स के कार्ड्स दिखाते हैं और फिर एम्परर और फिर जस्टिस एंड then temperance, कि कोई फैमिली में, उनकी फैमिली में कोई दो मैच्योर, एक मेल और फीमेल मेंबर हैं जिसकी वजह से वो इस वक्त आपसे खुलकर कुछ ज़्यादा डिस्कस नहीं कर पा रहे। शायद ये लोगों को मनाना, इनको एक तसल्ली देना आपके और उनके रिलेशनशिप को लेकर उनको बहुत ज़रूरी लगता है। और जब वो इसमें सक्सेसफुल हो जाएंगे, क्लियरली इस बात को समझा देंगे उस कपल को जो उनके पेरेंट्स हो सकते हैं या कोई भी फैमिली का इम्पोर्टेंट मेंबर हो सकते हैं, जिसकी बात को वो टाल नहीं सकते। और वो ये भी नहीं चाहते कि आपको निग्लेक्ट करें, आपको पीछे रख के उनकी बात को मानकर वो आगे बढ़े। वो चाहते हैं कि जैसे कि आप देख सकते हैं टेम्परेंस कार्ड और फिर जस्टिस कार्ड, वो चाहते हैं कि आप दोनों को ही वो खुश रख सके, वो कपल को भी जो उनके पेरेंट्स हो सकते हैं या फिर उनके चाचा चाची, कोई भी भाई भाभी, कोई भी मैच्योर कपल है जिसको वो कन्विंस करे। हो सकता है ये लोग आपके और उनके रिलेशनशिप के खिलाफ हैं, तो उनको ऐसा लगता है कि जब तक वो पूरी तरह से इनको कन्विंस नहीं कर लेते वो आपसे क्या बताएं। हर बार कोई ना कोई आपको एक्सक्यूज़ देकर खुद अपनी नज़रों में और आपकी नज़रों में नीचे गिरने से बेहतर यही है कि इस वक्त वो चुप रहें। आपको चाहे जो भी लगे, वो ऐसा सोचते हैं, आपको इस वक्त चाहे जो भी लगे, उनको पता है जब वो आएंगे आपको पूरी बात, जजमेंट, जब पूरी बात क्लियरली बताएंगे, जब वो सब कुछ सॉर्ट आउट कर लेंगे, आपके लिए समझना और मानना ईजी भी हो जाएगा और आपको समझ भी आएगा। तो इस वक्त अगर आप ऐसा फील करते हैं कि उनको इस रिलेशनशिप की ना ही कोई फिक्र है ना चिंता, तो ये बात को वो जानते हैं कि आप ऐसा समझ रहे हैं, लेकिन अभी आपको वो कन्विंस नहीं कर सकते क्योंकि आप कन्विंस होना भी नहीं चाहेंगे। शायद बहुत टाइम से आप उनसे ये बात पूछ रहे हैं, कह रहे हैं कि इस रिलेशनशिप का क्या, इसको क्या करना है, आप इसके लिए फ़िक्रमंद हैं, क्या आप इसको आगे चलाना चाहते हैं? वो चलाना तो चाहते नहीं, तो वो ज़रा भी इस पर वर्क नहीं करते। आपसे बेहद प्यार करते हैं। लवर्स कार्ड आया है, आपके सामने है, इतने लविंग कार्ड्स हैं तो डेफिनेटली उनके प्यार में कोई कमी नहीं है, कोई भी उनके दिल में ऐसी कोई भावना नहीं है कि वो आपको धोखा दें। लेकिन वो ये जानते हैं, अगर इस वक्त आप ऐसा सोचना चाहते तो बिल्कुल सोचिए। उनको ये बात का बहुत कन्विक्शन है, बहुत विश्वास है कि वो अपने मुकाम को हासिल करेंगे। इस रिलेशनशिप को जिस स्टेटस पर ले जाना है, जिस मुकाम पर ले जाना है, वो लेकर ही आएंगे और तब वो आपको मना भी लेंगे। ये बात को वो जानते हैं। तो इस वक्त अगर आपके दिल में सौ वसवसे उठ रहे हैं, सौ सवाल आ रहे हैं, आपका दिल हौले मार रहा है कि पता नहीं क्या होगा इस रिलेशनशिप का, क्या पता आपके पर्सन फिक्रमंद है भी कि नहीं, तो डेफिनेटली फिक्रमंद है। ये कार्ड अपने आप में दिखाता है कि वो बहुत वर्क कर रहे हैं। लवर्स कार्ड दिखाता है वो आपसे बहुत प्यार करते हैं। King and queen of pentacles दिखाता है कि कोई एक मैच्योर कपल है जिसको कन्विंस करना उनके लिए इस वक्त बहुत ज़रूरी है। उनको कन्विंस किए बिना वो आगे नहीं बढ़ पाएंगे और ये भी नहीं चाहते कि आपको छोड़कर वो उनकी बात मान के आगे बढ़ जाएं या आपकी बात मान के उनको नाराज़ करें, वो ऐसा नहीं चाहते। वो चाहते हैं बैलेंस रहे इस रिलेशनशिप में। वो चाहते हैं सारी बातें जो हो, जो भी सॉल्यूशन हो, वो जस्ट हो, वो बिल्कुल सही हो, किसी का भी मन मुटाव ना हो, किसी का भी दिल ना दुखे। तो इस वक्त चाहे वो कपल उनसे नाराज नाराज़ हैं या आप उनसे नाराज़ हैं, इससे उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि वो मक्कमता से इस रिलेशनशिप को भी संभाल कर रखना चाहते हैं, उन उस कपल को भी संभाल कर रखना चाहते हैं और इस वजह से आपसे वो कुछ कह नहीं पा रहे, इसका उनको कोई दुख भी नहीं है। वो जानते हैं जब वो इसमें से बाहर आएंगे और जब वो आपको अपनी बात बताएंगे, आपको सारी बातें समझ आ जाएंगी। तो ये उनकी करंट फीलिंग्स है, ये करंट एनर्जीज है। वो आपकी फ़िक्र भी करते हैं, वो आपकी चिंता भी करते हैं और इसमें आपको शक होना भी नहीं चाहिए। कार्ड्स आपके सामने ही आए हैं। आप इसके लिए ये सोचते हैं कि ये कंफ्यूज हैं, पर ये कंफ्यूज नहीं है, ये जानते हैं ये इनको विक्ट्री ही मिलेगी, उनको जीत ही मिलेगी। वो डेफिनेटली दोनों ही पार्टीज़ को मना लेंगे। आपको भी अपने रिलेशनशिप में एक गरिमा के साथ आपकी अपनी लाइफ में एंट्री भी करवाएंगे। वो कपल को भी इतनी अच्छी तरह से कन्विंस कर लेंगे कि वो भी आपके खिलाफ नहीं रहेंगे।
तो फ्रेंड्स, जिनको जानना था उनकी करंट फीलिंग्स कि वो आपके लिए कोई फिक्र करते हैं या नहीं, तो आपको पता चल गया बहुत ज़्यादा आपकी फिक्र करते हैं, जिसको आप शायद गलती से उनकी कंफ्यूजन मान रहे हैं, बल्कि in fact they are very very firm in their decision. They know very well what they want from this relation and they definitely are worried about you, they definitely think of you and currently you are on their mind only. बस वो ये चाहते हैं कि जो ऑपोजिशन क्रिएट्स हो क्रिएट हो गई है ना इस रिलेशनशिप में, वो कपल और आप, वो ऑपोजिशन ना रहे, वो दोनों एक ही हो जाएं। बस जिस दिन वो ये कर लेंगे डेफिनेटली आपसे आके बात भी करेंगे। उनको जीत की कोई ऐसा शक नहीं है कि उनकी जीत नहीं होगी, उनको पता है उनकी जीत होगी ही होगी। तो फ्रेंड्स, ये था एक short collective reading on the current situation और current feelings of your partner. वो डेफिनेटली आपकी चिंता भी कर रहे हैं, आपकी फिक्र भी कर रहे हैं। All the best to you, bye bye.